दोस्तों नमस्कार, मैं आपका दोस्त Santosh Kumar Sharma। कैसे हैं आप लोग? आशा करता हूं आप लोग मज़े में होंगे। दोस्तों, रेलवे भर्ती बोर्ड की NTPC परीक्षा, असिस्टेंट लोको पायलट परीक्षा, टेक्नीशियन की परीक्षा, junior engineer, senior section engineer और आरपीएफ की एसआई और कांस्टेबल की परीक्षा दोस्तों ये आपके सामने है। इन सभी परीक्षाओं में यानी कि रेलवे भर्ती बोर्ड की परीक्षाओं में भौतिक विज्ञान जी भर के पूछा जाता है। तो दोस्तों भौतिक विज्ञान के लिए कुछ चीज़ें आपके लिए मैं लेकर के आया हुआ हूँ। आइए शुरुआत करते हैं बिना देरी किए। तो आप तैयार हो जाएं। देखिए, पहला जो टॉपिक आज आपसे डिस्कस करना चाहता हूँ वो ये है लेक्चर वन में यूनिट्स और मेज़रमेंट। यूनिट क्या होता है और मेज़रमेंट क्या होता है, इस पे बात कर लेते हैं। देखिए, कपड़े की दुकान में जब आप जाते हैं तो आप दुकानदार से कहते हैं पाँच मीटर कपड़ा चाहिए, दो मीटर कपड़ा चाहिए, है ना। तो जो आप दो मीटर और पाँच मीटर कहते हैं, उस दो मीटर का मतलब क्या है और पाँच मीटर का मतलब क्या है, ये तो हम लोग जानते हैं। तो क्या होता है दो और क्या होता है पाँच, इस बात को समझने की कोशिश किया जाए। देखिए, बड़े रिलैक्स होकर के देखिएगा। जैसे आपने कहा दो मीटर, क्या कहा आपने? दो मीटर। तो इसमें जो दो है बच्चों, ये न्यूमेरिकल वैल्यू है, आंकिक मान है, और जो मीटर है वो यूनिट है। आप दूध खरीदने जाते हैं तो कहते हैं एक लीटर दूध चाहिए, तो इसमें जो एक है वो क्या चीज़ है, इस बात को देखा जाए। और जैसे हमने कह दिया एक लीटर, तो एक लीटर में जो वन है वो आंकिक मान है, और जो एल है यानी कि लीटर वो क्या है, यूनिट है, मात्रक है। तो लंबाई को मीटर में नापा जाता है, द्रव्यमान को किलोग्राम में नापा जाता है, समय को सेकंड में नापा जाता है। दोस्तों ये जो मीटर है, किलोग्राम है, सेकंड है, ये कौन है? ये सभी मात्रक हैं, है ना। इसी को अंग्रेजी में यूनिट्स कहते हैं। तो लंबाई को नापने के लिए हम लोग मीटर का इस्तेमाल करते हैं। मीटर के साथ साथ मिलीमीटर और सेंटीमीटर, डेसीमीटर, डेकामीटर, हेक्टोमीटर, किलोमीटर वगैरह वगैरह का इस्तेमाल भी करते हैं दोस्तों। तो आज हम लोग बात करेंगे कि यूनिट्स क्या हैं और मेज़रमेंट क्या है। तो आइए चलते हैं यूनिट्स और मेज़रमेंट की तरफ। तो यूनिट्स और मेज़रमेंट में दोस्तों बात कर लेते हैं। देखिए, ये है आपके पास यूनिट्स क्या है, मेज़रमेंट क्या है। आइए देखिए, सवाल ये उठता है आपके सामने। हम्म, अब देखिए यूनिट क्या है और मेज़रमेंट क्या है, इस बात को डिस्कस किया जाए।
Units and measurement. Length को मेजर करने के लिए बच्चों, लेंथ को मेजर करने के लिए हम लोग क्या करते हैं, इस बात को देखा जाए तो ये लेंथ के लिए हम लोग मीटर का इस्तेमाल करते हैं। किसका इस्तेमाल करते हैं? मीटर। ये लंबाई को नापने के लिए मीटर का इस्तेमाल किया जाता है। और मास को मेज़र करने के लिए किलोग्राम का इस्तेमाल करते हैं। और टाइम को मेज़र करने के लिए सेकंड का इस्तेमाल करते हैं। और इलेक्ट्रिक करंट, इलेक्ट्रिक करंट को मेज़र करने के लिए एम्पियर का इस्तेमाल करते हैं। इसी तरह से बच्चों टेम्परेचर का मेज़रमेंट करने के लिए क्या करते हैं हम लोग? टेम्परेचर के लिए केल्विन का इस्तेमाल करते हैं, ठीक है। और क्या करते हैं? इंटेंसिटी ऑफ लाइट या ल्यूमिनस इंटेंसिटी, ल्यूमिनस इंटेंसिटी, इसके लिए हम लोग मेज़र करते हैं कैंडेला में, ठीक। ल्यूमिनस इंटेंसिटी के लिए कैंडेला का इस्तेमाल करते हैं। और amount of substance, amount of substance, इसके लिए हम लोग मोल का इस्तेमाल करते हैं। ये लेंथ के लिए मीटर, मास के लिए किलोग्राम, टाइम के लिए सेकंड, इलेक्ट्रिक करंट के लिए एम्पियर, टेम्परेचर के लिए केल्विन और ल्यूमिनस इंटेंसिटी के लिए कैंडेला और अमाउंट ऑफ सब्सटेंस के लिए मोल। हिंदी में दोस्तों लंबाई के लिए मीटर, द्रव्यमान के लिए किलोग्राम, समय के लिए सेकंड, विद्युत धारा के लिए एम्पियर, तापमान के लिए केल्विन, ज्योति तीव्रता के लिए कैंडेला और पदार्थ की मात्रा के लिए मोल। ये सात मूल राशियाँ होती हैं और उनके मात्रकों को मूल मात्रक कहते हैं। इसके अलावा दो पूरक मात्रक भी होते हैं, जैसे <coughs> कोण है बच्चों, कोण को एंगल कहते हैं आप लोग। एंगल को हम लोग रेडियन में नापते हैं। किसमें नापेंगे? रेडियन। और सॉलिड एंगल होता है, सॉलिड एंगल, सॉलिड एंगल के लिए हम लोग क्या करते हैं? स्टेरेडियन।
सॉलिड एंगल को स्टेरेडियन में नापा जाता है। बड़े आराम से समझिएगा, लंबाई को मीटर में, द्रव्यमान को किलोग्राम में, समय को सेकंड में, विद्युत धारा को एम्पियर में, तापमान को केल्विन में, ज्योति तीव्रता को कैंडेला और पदार्थ की मात्रा को मोल में नापा जाता है, कोण को रेडियन और ठोसीय कोण को स्टेरेडियन में नापते हैं। और ये जो सात मूल राशियाँ हैं और इनके सात मूल मात्रक हैं, इन मूल राशियों और इनके मूल मात्रकों पर आधारित पद्धति को एसआई सिस्टम कहा जाता है, या इसी को शॉर्टकट में सिस्टम इंटरनेशनल या एसआई पद्धति कह के बुलाते हैं। ठीक, और इसके अलावा दोस्तों कुछ मात्रक ऐसे होते हैं जैसे मीटर से छोटे हो गए, मीटर से बड़े हो गए, उन पे भी चर्चा कर लेते हैं। देखिए क्या है आपके पास, fundamental quantities and their units. तो फंडामेंटल क्वांटिटीज़ कौन सी होती हैं जो मैंने बताया, उसको बड़े गौर से देख लीजिए। क्या है फंडामेंटल क्वांटिटीज़, <laughs> आइए देखते हैं। फंडामेंटल क्वांटिटीज़ ये हैं कि आपके सामने सात मूल राशियां और उनके सात मूल मात्रक, इन पे आधारित जो सिस्टम है वो फंडामेंटल क्वांटिटीज़ का सिस्टम है बच्चों। और ध्यान रखिएगा कि इसके अलावा आपके सामने कुछ ऐसे भी होते हैं जो डेराइव्ड होते हैं। वो डेराइव्ड वाले कौन हैं? देखिए, derived quantities and their units. जैसे आपने बल की बात करी, बल, आपने त्वरण की बात की, ठीक है, आपने वेग के बारे में बात किया, तो बल क्या है? ये डेराइव्ड क्वांटिटी है और इसका जो मात्रक होगा वो होगा न्यूटन। बल को न्यूटन में नापा जाता है, त्वरण को मीटर प्रति सेकंड स्क्वायर में नापा जाता है, ठीक है, और वेग को मीटर पर सेकंड में नापा जाता है। वेग को मीटर पर सेकंड में नापते हैं, बल को न्यूटन में, त्वरण को मीटर पर सेकंड स्क्वायर में, वेग को मीटर पर सेकंड में। तो ये बच्चों क्या हैं? ये डेराइव्ड हैं, डेराइव्ड क्वांटिटीज। और ये कौन है? डेराइव्ड यूनिट्स हैं। जैसे अगर आप बात करें दाब की, दाब मतलब प्रेशर, तो प्रेशर को कैसे नापते हैं आप लोग? दाब बराबर होता है बल बटे क्षेत्रफल। तो बल को आप क्या कहते हैं? न्यूटन में नापते हैं। किस में नापते हैं बल को? न्यूटन में। और क्षेत्रफल का मतलब क्या होता है? Metre square. ये जो दाब है उसके लिए आपने क्या किया? न्यूटन अपॉन मीटर स्क्वायर लिख दिया। इसी को पास्कल भी कहते हैं। इसको क्या कहते हैं? पास्कल। तो न्यूटन पर मीटर स्क्वायर क्या है बच्चों? ये है डेराइव्ड यूनिट किसके लिए? दाब के लिए। तो मेरा ख्याल है कि आप लोग डेराइव्ड यूनिट समझ पा रहे हैं। आगे चलते हैं, देखिए आगे कहा जा रहा है स्मॉलर यूनिट्स ऑफ मेजरमेंट। तो स्मॉलर यूनिट्स क्या होते हैं इसको देख लिया जाए। जैसे एक मीटर में सौ सेंटीमीटर होते हैं, तो जो सेंटीमीटर है वो क्या है? छोटा सा यूनिट है। और दस मिलीमीटर बराबर होता है बच्चों एक सेंटीमीटर, दस सेंटीमीटर बराबर होता है एक डेसीमीटर, और दस डेसीमीटर बराबर होता है एक मीटर, और दस मीटर बराबर होता है एक डेकामीटर, और दस डेकामीटर बराबर क्या होता है एक हेक्टोमीटर, और दस हेक्टोमीटर बराबर होता है एक किलोमीटर। ये बात क्लियर हो गई। दस मिलीमीटर बराबर एक सेंटीमीटर, दस सेंटीमीटर बराबर एक डेसीमीटर, दस decimetre equal to one metre, दस metre equal to one decametre, दस decametre equal to one hectometre, दस hectometre equal to one kilometre. तो इसमें से जो ये मिलीमीटर है बच्चों, सेंटीमीटर है बच्चों, डेसीमीटर है, ये मीटर से छोटे हैं। ये कौन है? मीटर से छोटे हैं। और मीटर से बड़े वाले कौन हैं? मीटर से बड़े वाले देखिए, जैसे हमने कहा डेकामीटर, तो जो डेकामीटर आप देख रहे हैं, ये डेकामीटर क्या है? दस मीटर को जब आप मिलाते हैं तब एक डेकामीटर बनता है। और हेक्टोमीटर क्या है? हेक्टोमीटर, हेक्टोमीटर का मतलब होता है कि जब आप 100 मीटर को आपस में मिक्स करते हैं तब एक हेक्टोमीटर बनता है, और जब 1000 मीटर मिलाते हैं तब जाकर के एक किलोमीटर कहलाता है। एक हेक्टोमीटर में 100 मीटर होते हैं और एक डेकामीटर में क्या होते हैं बच्चों? ध्यान से देखिएगा, दस मीटर। ये एक डेकामीटर बराबर दस मीटर और एक हेक्टोमीटर बराबर सौ मीटर और एक किलोमीटर में वन थाउजेंड मीटर होते हैं। यह बात आपको ध्यान में रखनी है। अब हम लोग आगे चलते हैं, तो आगे देखिए क्या है, माइक्रॉन। ये लंबाई को नापने की एक छोटी सी यूनिट है। तो एक माइक्रॉन कैसा होता है बच्चों? एक माइक्रॉन जो होता है, ध्यान से देखिएगा, एक माइक्रॉन इक्वल टू होता है बच्चों दस घाते माइनस छः मीटर, यानी कि एक मीटर का दस लाखवां भाग जो होता है उसको एक माइक्रॉन कहते हैं। ठीक है, या ऐसे समझिए कि एक बटे दस लाख, ये इतना मीटर जब कहेंगे तब उसको कहा जाता है एक माइक्रॉन। माइक्रॉन का सिंबल है म्यू। एक माइक्रॉन इक्वल टू क्या होता है बच्चों? वन अपॉइंट टेन लाख। एक मीटर के छोटे छोटे दस लाख टुकड़े किए जाएं तो एक टुकड़े को हम एक माइक्रॉन कह के बुलाते हैं। इसी को माइक्रोमीटर भी कहा जाता है। आगे चलते हैं, आगे देखिए है एंगस्ट्रॉम। क्या होता है एंगस्ट्रॉम? एंगस्ट्रॉम का मतलब होता है, देखिए एक मीटर में ten to the power ten angstrom होते हैं। एक मीटर में दस घाते दस एंगस्ट्रॉम होते हैं। इससे क्या पता चलता है बच्चों कि एक एंगस्ट्रॉम जो होगा, एक एंगस्ट्रॉम इक्वल टू क्या हो जाएगा? Ten to the power minus ten metre. दस की घाते माइनस दस मीटर इक्वल टू क्या होता है? एक एंगस्ट्रॉम। यह बात आपको ध्यान में रखनी है। और कौन सी बात का ध्यान रखना है बच्चों आपको? अब लाइट ईयर के बारे में जाना है। लाइट ईयर क्या होता है? लाइट ईयर का मतलब होता है बच्चों प्रकाश द्वारा एक वर्ष में तय की गई दूरी। खगोलीय दूरियों को नापने के लिए हम लोग लाइट ईयर का इस्तेमाल करते हैं। जो प्रकाश चलता है एक साल में, प्रकाश द्वारा एक वर्ष में, क्या लिखेंगे? प्रकाश द्वारा एक वर्ष में तय की गई दूरी, इसको क्या कहा जाता है? इसको कहते हैं लाइट ईयर या प्रकाश वर्ष, है ना। और इससे ही बड़ी यूनिट क्या होगी बच्चों? इससे एक छोटी यूनिट होती है फर्मी। फर्मी क्या होता है? दस के घाते माइनस पंद्रह मीटर। एक फर्मी में कितना होता है बच्चों? वन फर्मी इक्वल टू क्या होगा? Ten to power minus fifteen metre. ये एक फर्मी की कहानी है। और जिसको हम लोग कहते हैं पार्सेक। पार्सेक क्या होता है? प्रकाश वर्ष से बड़ा है। कितना बड़ा है? Three point two six light year. आपस में मिला दिए जाएं तो एक पार्सेक बनता है बच्चों। One parsec is equal to three point two six light year. तीन दशमलव दो छः लाइट ईयर के मिलने के बाद एक पार्सेक बनता है। ठीक है, तो मेरा ख्याल है कि यूनिट्स और मेजरमेंट पे काफ़ी बातें हो गई हैं। अब अगले वीडियो में आपसे दोबारा मुलाकात होगी, तब तक के लिए आज्ञा दीजिए। नमस्कार।